फिरियादी पक्ष ने आरोपी को फिर से गवाही के लिए कलम 313 के तहत अर्जी दी थी, जिस पर आज जिरह की गई। फिरियादी पक्ष ने पिछली तारीख को आरोपी के बयान फिर से लेने के लिए कलम 313 के तहत अर्जी दी थी, जिस पर आज बहस हुई।
आरोपी ने गुनाह किया कि नहीं, इस पर आरोपी का बयान दर्ज करने के लिए फिरियादी पक्ष की ओर से आरोपी का दोबारा बयान लेने के लिए अर्जी दी गई थी, जिस पर आरोपी के वकील भूपेंद्र सोनी ने आक्षेप करते हुए अर्जी खारिज करने की मांग की थी, जिस पर आज भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए सुनवाई हुई। बहस लंबी होने पर न्यायालय ने कहा कि अर्जी पर अगली तारीख 14 अक्टूबर बहस होगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा कोर्ट का कामकाज हुआ। इस वक्त सरकारी वकील उज्जवल निकम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हाजिर थे। उनको सरकारी वकील दीपक वैद सहकार्य किया तो आरोपी के वकील भूपेंद्र सोनी ने भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हाजिर थे। उनको एडवोकेट शुभांगी कुम्हारी ने सहकार्य किया। BCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।